अकेले कोहली के बराबर रन भी नहीं बना सकी पूरी अफ्रीकी टीम। इतिहास की सबसे शर्मनाक हार से बने ये नौ रिकॉर्ड WorldCup2023 में भारतीय टीम ने रविवार को साउथ अफ्रीका के खिलाफ कोलकाता मैच में दो रनों से जीत दर्ज की। वनडे क्रिकेट में अफ्रीकी टीम की किसी भी देश के खिलाफ रनों के लिहाज से अपनी ये सबसे बड़ी हार है। मैच में कोहली ने भी अपना उनचासवां वनडे शतक लगाकर सचिन तेंदुलकर की बराबरी कर ली है। मैच में इसी तरह के नौ शानदार रिकॉर्ड बने। आइए जानते हैं इनके बारे में। भारतीय टीम ने WorldCup2023 में अपना आठवां मुकाबला रविवार 5 नवंबर को साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेला, जो 243 रनों से जीत लिया। 327 रनों के टारगेट के जवाब में साउथ अफ्रीका की पूरी टीम तिरासी रनों पर सिमट गई। क्या सेमीफाइनल में भिड़ सकते हैं भारत पाकिस्तान? अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताएँ। वनडे WorldCup2023 में भारतीय टीम का विजय रथ शानदार अंदाज में जारी है। रोहित शर्मा की कप्तानी में भारतीय टीम ने अपने आठवें मुकाबले में साउथ अफ्रीका को भी 243 रनों से रौंद दिया है। ये मैच रविवार 5 नवंबर को कोलकाता के ईडन गार्डन्स में खेला गया। इस जीत के साथ ही भारतीय टीम ने पॉइंट्स टेबल में अपनी टॉप की पोजीशन पक्की कर ली है। इसी के साथ वो सेमीफाइनल में एंट्री करेगी, जहां उसका मुकाबला पॉइंट्स टेबल की नंबर चार टीम के साथ होगी। यदि इस बार भी कुदरत का निजाम आता है तो नंबर चार की टीम पाकिस्तान हो सकती है, मगर ऐसा होना बेहद मुश्किल लग रहा है। भारतीय टीम टूर्नामेंट का पहला सेमीफाइनल मुकाबला खेलेगी, जो नंबर चार टीम के साथ मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। ये सेमीफाइनल 15 नवंबर को दोपहर दो बजे से खेला जाएगा, जबकि नंबर चार की पोजीशन के लिए इस समय न्यूजीलैंड, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच घमासान टक्कर जारी है।